नमस्कार, जय हिंद, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं आपको लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन देने जा रहा हूं जेके स्मार्ट अटेंडेंस पे first half day casual leave को कैसे अप्लाई किया जाएगा, एक एचओआई के द्वारा उसे कैसे अप्रूव किया जाएगा, अप्रूव करने के बाद रिक्वेस्ट को सेंट बैक किया जाएगा, एक टीचर के द्वारा उस रिक्वेस्ट को फिर से कंफर्म कैसे किया जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि कुछ दिन पहले हायर अथॉरिटीज़ के द्वारा जेके स्मार्ट अटेंडेंस में एक बहुत बड़ी अपडेट लाई गई। उस अपडेट के जरिए अलग अलग यहाँ पे पैरामीटर्स सेट किए गए हैं। आज हम उन पैरामीटर्स में एक पैरामीटर पे बात करेंगे, first half day casual leave एक ऑफिशियल कैसे अवेल करेगा, अब होगी अप्लाई करने के बाद एचओआई लेवल पे उसे कैसे अप्रूव किया जाएगा, अप्रूव करने के बाद उस रिक्वेस्ट को सेंड बैक किया जाएगा टीचर को, टीचर उस रिक्वेस्ट को कहाँ से अप्रूव करेगा। कि आप जहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास जहाँ पे एक एचओआई का आईडी हमने ओपन कर लिया है, जहाँ पे एक टीचर के द्वारा first half day casual leave apply की गई है, जहाँ पे आप देख सकते हैं आज की डेट। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं एक टीचर का जहाँ पे नेम, उसके आगे जो उसकी जो रिमेनिंग लीव्स हैं वो भी जहाँ पे आ जाएगा। एक्शन में जहाँ पे आप देख सकते हैं मैं एक्शन इसका ले चुका हूँ, हमने इसको अप्रूव कर दिया है। अप्रूव करने के बाद जहाँ पे आप देख सकते हैं अप्रूव करने के बाद आपको जहाँ पे एक्शन में अप्रूव जब एक एचओआई कर लेगा तो वहाँ पे आपको शो हो जाएगा सेंट फॉर कंफर्मेशन। अब first half day casual leave को अप्रूव करने के दो स्टेप हो गए हैं, एक एचओआई लेवल पे रहेगा और एक टीचर के लेवल पे रहेगा। अब टीचर के लेवल पे यहाँ पे क्या रहने वाला है वो मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। जहाँ पे आप देख सकते हैं एक एचओआई का जो काम था वो एचओआई ने अपने एंड पे कर दिया है, टीचर ने अप्लाई किया, अप्लाई करने के बाद एचओआई ने उसे अप्रूव कर दिया। अप्रूव आप 11 बजे से पहले भी कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ first half day casual leave को आप 9 बजे 10 बजे जब भी आप एक टीचर की रिक्वेस्ट आपके पास आती है, फर्स्ट हाफ डे की हम सिर्फ बात कर रहे हैं, फुल डे कैजुअल लीव आप 11 बजे के बाद ही आप उसे आ, कर सकते हैं, उसे अप्रूव कर सकते हैं, उससे पहले नहीं कर सकते हैं। लेकिन first half day casual leave आप कभी भी आप उसे किसी भी समय आप जब भी आपके पास रिक्वेस्ट आती है आप, आप उसे अप्रूव कर दें। अप्रूव करने के बाद आपको सिंपल यही मैसेज आएगा सेंट फॉर कन्फर्मेशन। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं रिक्वेस्ट जो है वो कन्फर्मेशन के लिए सेंड कर दी गई है, आज की डेट में रिक्वेस्ट की गई है। और रिक्वेस्ट कितने समय पे की गई, जहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेजर अपडेट जहाँ पे हुआ है कि टीचर जब अप्लाई करेगा अपनी लीव को उसका टाइम भी नोट हो जाएगा। जैसे कि अभी जो टाइम है वो नौ बजे से तीन बजे का है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एट फोर्टी वन पे अप्लाई की गई है first half day casual leave के लिए ही ये सारा हम जो अभी डिस्कस कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अभी रिक्वेस्ट क्या आ रही है, पेंडिंग आ रही है। अब आपने क्या करना है, अब टीचर को कैसे पता चलेगा कि उसकी जो रिक्वेस्ट है वो उसके एचओआई के द्वारा अप्रूव की गई है या नहीं की गई है। पहले क्या होता था, सिंपली अप्रूव हो जाती थी, अप्रूव हो जाने के बाद हमारा चेक इन जो बटन होता था वो हाइड हो जाता था फर्स्ट हाफ के केस में, और जैसे हम स्कूल पहुंचते थे, पहुंचने के बाद हम उसे सिर्फ सिंपली हमें चेकआउट करना होगा। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब यहाँ पे क्या होने वाला है, जो एच ओ आई के एंड पे काम था वो जहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब हम देखेंगे जैसे ही वो टीचर जिसने फर्स्ट हाफ कैजुअल लीव ली हुई है, जैसे ही वो स्कूल परमिसेस में पहुंचेगा वो अपनी जेके स्मार्ट अटेंडेंस को ओपन करेगा। ओपन करने के बाद उसने अपनी लीव को कंफर्म करना है। अब मान लेते हैं किसी ने लीव ली है अपनी फर्स्ट हाफ की, वो बारह बजे स्कूल में पहुंच जाता है या साढ़े ग्यारह ही स्कूल पहुंच जाते हैं। आप जब भी अपने स्कूल परमिसेस में पहुंचेंगे तो मान लो आपने फर्स्ट हाफ की लीव ली थी, उसमें तीन घंटे का समय था, लेकिन आप दो घंटे में ही वापस आ जाते हैं। अपने स्कूल परमिसेस में आप ग्यारह बजे आ जाते हैं, साढ़े दस बजे आ जाते हैं। जैसे ही आप अपने स्कूल परमिसेस में पहुंचेंगे आपने इमीडिएटली अपनी जेके स्मार्ट अटेंडेंस को ओपन करना है। चलिए अब हम जेके स्मार्ट अटेंडेंस को ओपन कर लेंगे। अब जहाँ पे हम देखेंगे कि जो भी ऑफिशियल लीव अवेल कर रहा है, जैसे ही वो स्कूल परमिसेस में पहुंचेगा, जिस भी समय वो पहुंचेगा, उसने सबसे पहला स्टेप उसका क्या रहने वाला है, इमीडिएटली उसने क्या करना है, जहाँ पे आप देखेंगे नीचे जहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेंगे होम, माई लीव्स, तो आपने जहाँ पे माई लीव्स का आपको ऑप्शन बॉटम में दिखेगा, नंबर टू ऑप्शन, आपने इस पर क्लिक कर देना है कंफर्म करने के लिए। जैसे नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं, जैसे आपने माई लीव्स पे क्लिक किया कंफर्म करने के लिए, तो जहाँ पे आप डेट देख सकते हैं। इसके बाद जहाँ पे आपके सामने एक पूरा टेबल ओपन हो जाएगा, तो जहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट हाफ की आपने लीव ली है, लेकिन अभी पेंडिंग है क्योंकि अभी आपने इसे कंफर्म नहीं किया है। और कंफर्म कहाँ होगी, स्कूल परमिसेस के अंदर ही होगी, उसी लोकेशन में होगी। तो जहाँ पे आप डेट देख सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे क्या करना होगा, थोड़ा सा आपको इसको ऐसे ही ड्रैग करना है। ड्रैग करने के बाद लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा कन्फर्म का। अब आप जहाँ पे देख सकते हैं एक टीचर जिसने, जहाँ एक ऑफिशियल जिसने लीव अप्लाई की थी, फाइनली अपनी फर्स्ट हाफ डे की लीव को फाइनल कंफर्मेशन उस टीचर के द्वारा ही दी जाएगी। जैसे आप अब आप इसे कंफर्म करेंगे, अगर आप स्कूल परमिसेस के अंदर हैं तभी कंफर्म होगी, अदरवाइज ये कंफर्म नहीं होगी। जैसे आप स्कूल के अंदर एंटर होंगे तो आपका टाइम नोट हो जाएगा कि फर्स्ट हाफ में आप कितने समय बाहर रहे। फर्स्ट हाफ में अगर आप ढाई बजे आते हैं तो ढाई बजे कंफर्म करेंगे तो समय पूरा कैलकुलेट हो जाएगा कि आपने फर्स्ट हाफ की लीव ली थी, लेकिन आप स्कूल परमिसेस के अंदर ढाई बजे पहुंचे हैं तो आपको कंफर्म करनी होगी। अगर यहाँ पे आप ये सोचेंगे कि नहीं एच ओ आई के लेवल पे ही सारा स्टेप है, नहीं, यहाँ, यहाँ पे दो स्टेप हो गए हैं। आ, एक रहेगा, पहले तो रहेगा टीचर लेवल पे रहेगा, वो अप्लाई करेगा, अप्लाई करने के बाद एच ओ आई लेवल पे कंफर्मेशन होगी, कंफर्मेशन के बाद सेंट बैक की जाएगी और वही टीचर वही ऑफिशियल से अपनी लीव को जहाँ पे कंफर्म करेगा। कंफर्म करने के बाद आपकी लीव जो होगी फर्स्ट हाफ की वो वैलिड मानी जाएगी।
आपने
देख लिया कि किस तरह से एक ऑफिशियल अपनी जो फर्स्ट हाफ की कैजुअल लीव होगी उसे खुद कंफर्म करेगा। तो इस तरह से एक, आ, जो न्यू रूल आया है कि फर्स्ट हाफ डे की जो लीव है उसे स्टेप टू वेरिफिकेशन के लिए रखा गया है, एच ओ आई लेवल और टीचर लेवल पे रखा गया है। दो स्टेप कंप्लीट होने के बाद आपकी first half day casual leave जो होगी वो कंप्लीट होगी। तो इस तरीके से आपने देख लिया। नेक्स्ट हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे जो कोई नेक्स्ट नया रूल, कोई पैरामीटर्स सेट किए गए हैं उनके ऊपर डिस्कस करेंगे। इन स्पाइट ऑफ that अभी भी आपके मन में इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। डेफिनेटली जितना मेरे से हो सकेगा आपकी इसके ऊपर हेल्प की जाएगी। Thank you, thank you for watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट में।